ये चुनाव मामुली चुनाव नहीं है, इस चुनाव में दो विचार धाराओं की टक्कर है, एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी इंडिया गड़बंदन जो समिधान को बचाने की कोशिश कर रहा है, ये जो मैंने आपको दिखाया है, ये कोई मामुली किताब नहीं है, इस किताब के आने से पहले, आजादी से पहले, हिंदुस्तान के गरीबों के पास, गलेतों के पास, आदिवासियों के पास, पिछड़ों के पास, कोई हक नहीं थे, जो मिला है, किसानों को, गरीबों को, मजदूरों को, पिछड़ों को, दलितों को, आदिवासियों को, गरीब जेनरल कास के लोगों को, जो भी कुछ मिला है, इस किताब के कारण मिला है, और अब प्रधान मंत्री ने, अमित शाह ने, और उनके अलग-अलग MPs ने मन बना लिया है, कि अगर वो चुनाव जीतेंगे, तो वो इस किताब को फाड़ के फेक देंगे, लड़ाई ये हैं वाईयों और बेनों, और मैं आपको ये कहने आया हूँ, कि जो भी देश में प्रगती हुई है, जो भी गरीबों को मिला है, चाहिए वो मन्रेगा हो, जमीन अधिकरन बिल हो, सफेद करांती हो, जमीन का हक हो, सब गायब हो जाएगा, बीजेपी चाहती है, कि ये किताब फेक दी जाए, और देश को बीस पच्चिस अरब पती चलाएं, हिंदुस्तान में पब्लिक सेक्टर बना, गरीबों को आरक्षन मिला, सेना में आपके भरती होती है, पेंशन मिलती है, सारे के सारे अधिकार इस किताब से मिलते है, ये जो चुनाव है, ये जो चुनाव हो रहा है, लोकतंत्र जो है, जिसने दलितों को, पिच्णों को, आदिवासियों को, गरीब जेनरल कास्ट को आवाज दी, वो सब खतम हो जाएगा, अगर ये किताब खतम हो जाएगी, माताएं जो बैटी हैं, ये बात को समझिये, ये मामूली किताब नहीं है, बीजेपी के नेताओं ने साफ कहा है, अमिच्छा ने कहा है, बड़े-बड़े नेताओं ने कहा है, कि अगर चुनाव में जीत होगी, तो कॉंस्टिट्यूशन को बदल दिया जाएगा, रद कर दिया जाएगा, और मैं आपको बताने आया हूँ, ये हिंदुस्तान की गरीब लोगों की आत्मा है, इसको कोई नहीं चूने वाला है, दुनिया में कोई शक्ती नहीं है, जो इसको बदल सके, ये बीजेपी वाले सपने देख रहे हैं, कॉंग्रेस पार्टी ने, अमबेटकर जी ने मिलकर, हिंदुस्तान की जनता के साथ मिलकर, अंग्रेसों से लड़ाई की, और ये जो कॉंस्टिटूशन है, ये जो समविदान है, ये जो हिंदुस्तान की आवाज है, ये हमने बनाया, इसको हम ऐसे नहीं मिटने देंगे, और हिंदुस्तान की जनता, हिंदुस्तान के गरीब लोग, किसान, मजदूर, ये कभी नहीं होने देंगे, पहली बात ये है, अब ये कहते हैं, कि हम आरक्षन के खिलाफ नहीं है, तो अगर आप आरक्षन के खिलाफ नहीं हो, तो फिर आप पबलिक सेक्टर को क्यों प्राइवेटाइज कर रहे हो, आप रेलवे को क्यों प्राइवेटाइज कर रहे हो, आप अगनिवीर योजना क्यों लाए, अगर आप reservation के खिलाफ हो तो आपको ना अगनिवीर योजना लानी थी ना प्राइविटाइजेशन करना चाहिए ना आपको ठेकेदारी प्रता लागू करनी चाहिए ये सब के सब काम reservation के खिलाफ काम करे जा रहे हैं आप अरब पतियों का करजा माफ कर देते हों 16 लाख करोर रुपया भाई और बेनों 16 लाख करोर रुपया 22-25 लोगों का नरेंद्र मोधी जी ने करजा माफ किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ कितने किसानों का करजा माफ किया कितने मजदूरों का करजा माफ किया कितने छोटे दुकानदारों का करजा माफ किया कितने बेरोजगार युवाओ का करजा माफ किया गरीब व्यक्ति प्राइवेट हस्पताल में जाता है लाकों रुपए का कर्जा हो जाता है कभी नरेंद्र मोधी जी ने कहा कि हाँ मैं गरीब का कर्जा माफ करूँगा कभी नहीं कभी नहीं किया कहा भी नहीं किया भी नहीं बाईयों और बेहनों 16 लाक करोड रुपए पता ही कितना होता है पता ही कितना होता है नहीं मालूम मैं बताता हूँ हमने किसानों का कर्जा माफ किया था जब हमारी सरकार थी अगर आप 25 साल के लिए हर साल हिंदुस्तान के हर किसान का कर्जा माफ करोगे तब 16,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 प्रेगा का पैसा नरेंद्र मोदी ने 22 लोगों को दिया है हालत यह हो गई है कि 22 लोगों के पास उतना ही धन है जितना सत्तर करोड़ हिंदुस्तानियों के पास यह देखिए स्टेज पे 22 लोग बैटे हैं ऐसे 22 लोग हैं बीजेपी के मित्र नरेंद्र मोदी जी से मिलते हैं राम मंदिर का इनाउगरेशन हुआ सारे के सारे वहां बैटे थे आपने किसी गरीब मजदूर को देखा किसान को देखा कोई था वहां पे गरीब नगे वहां पे हजारों करोड वाले आदमी थे वहां पे बॉलिवूड के सारे के सारे एक्टर थे वहां पे हिंदुस्तान की क्रिकेट टीम बैटी थी मगर इस देश का एक किसान नहीं दिखा एक मजदूर नहीं दिखा एक छोटा दोकांदार नहीं दिखा एक पिछड़े वर्ग का भियक्ती नहीं दिखा एक दलित नहीं दिखा एक आदिवासी नहीं दिखा एक गरीब जेनरल कास का नहीं दिखा पार्लिमंट हाउस का इनॉगरेशन होता है नई बिल्डिंग चमक्ती बिल्डिंग बनती है हजारों करोर रुपे की बिल्डिंग बनती है आदिवासी राष्ट्रपती को बुलाया ही नहीं जाता उनसे कहा जाता है ना तुम पार्लेमेंट के इनॉग्रेशन में आओगी और ना तुम राम मंदिर के इनॉग्रेशन में आओगी राम मंदिर और पार्लेमेंट हाउस को नरेंद्र मोदी जी खोलेंगे कोई आदिवासी का दलित का पिछड़े वर्ग का किसी का चहरा नहीं दिखना चाहिए सिरफ नरेंद्र मोदी जी का चहरा दिखना चाहिए और ये भाई और मैंनों हुआ और जहां भी देखो दो तीन अरब पतियों को सारा का सारा धन दिया जाता है रेल्वेस देखो अदानी सोलर पावर देखो अदानी बिजली देखो अदानी सडक देखो अदानी हत्यार देखो अदानी जहां भी देखो किसान के कानून बनाए अदानी अंबानी के लिए हिंदुस्तान का हरे किसान जानता है कि हमारे जेब से पैसा निकालने की कोश्चिश हो रही है सारे के सारे खड़े हो गए नरेंद्र मुदी जी क्या कहते है आतंकवादी है आतंकवादी है जो देश को भोजन दे रहे है चौपिस घंटा खून पसीना देते है वो आतंकवादी है ये हालत है देश की आप जानते हो नोट बंदी की गलत GST लागू की आज हिंदुस्तान में 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी है हर हिंदुस्तानी युवाई ये बात समझता है जानता है सबसे जादा मेंगाई आज है और मज़े की बात जनता से पूछो मुद्दे कौन से हैं आपको कहेंगे बेरोजगारी भागिदारी मेंगाई मगर आपको मीडिया में ये कभी ही नहीं दिखने को मिलेगा आपने अपने आपसे कभी पूछा कि भाई मीडिया किसानों की बात क्यों नहीं कहते मीडिया मेंगाई की बात क्यों नहीं करते गरीबों की बात क्यों नहीं करते कब भी नहीं यह आपके हैं नहीं इनको पहले मैंने मित्र बोला मगर यह आपके मित्र नहीं है 24 गंटा नरेंद्र मोदी जी का चेहरा दिखेगा आप देख लेना मैं आज यहां मीटिंग में करांतिकारी चीज़े बोलने जा रहा हूँ ऐसी चीज़े बोलने जा रहा हूँ जो देश को बदल देंगी मगर मगर देखना मीडिया नहीं दिखाएगा देख लेना शर्त लगाऊंगा मैं आपको करांतिकारी चीज़े बोलने जा रहा हूँ जो आपको हिला देंगी तीन-चार मिनट ताली बजेगी आपकी मगर मीडिया नहीं दिखाएगा सबसे पहले अगर नरेंद्र मोदी 22-25 अरबपती बना सकते हैं तो कॉंग्रेस पार्टी करोणो लाखपती बना सकती है यह महिला आई हैं आज अब जो मैं कहने जा रहा हूँ पुर्षो को अच्छा नहीं लगेगा मगर मैं साफ बोल देता हूँ गुस्सा मत होना मुझसे गुस्सा नहीं होना है देखिए 21 मी सदी में आप बाहर जाके 8-10 गंटा काम करते हो खेतों में काम करते हो मजदूरी करते हो छोटा बिजनेस चलाते हो नौकरी करते हो मगर हिंदुस्तान में महिलाई भी ये काम करती है महिलाई भी मजदूरी करती है 8-10 गंटा महिलाई भी जॉब करती है महिलाई भी केतों में काम करती है जॉब के लिए मज़दूरी के लिए आपको भी पैसा मिलता है महिलाओं को भी पैसा मिलता है मगर अगर आप आठ गंटा बाहर काम करते हो और ये आठ गंटा भी बाहर काम करती है तो ये फिर आठ गंटा घर में भी काम करती है खाना पकाती है हिंदुस्तान के भविष्य की देखबाल करती हैं बच्चों को समझाती हैं सिकाती है मगर किसी भी सरकार ने उन आठ घंटों के लिए इनको कॉम्पेंसेशन पैसा कभी नहीं दिया है सही बोला गलत बोला सही बोला तो अगली हिंदुस्तान की सरकार इंडिया गडबंदन की सरकार पहली बार दुनिया में पहली सरकार होगी जो इन महिलाओं को ये जो घर में काम करती हैं आठ घंटे जो भविष्य की देखबाल करती हैं उसके लिए पैसा देने जा रही है अभी ताली बजाई है जब मैं बताऊंगा कितना पैसा फिर देखना ताली कैसे बज़ती है तो महिलाओं के लिए तीन काम होएंगे सबसे पहला काम जिसको हम महा लक्ष्मी योजना कहते हैं इसमें हमने लक्ष्मी नाम इसलिए लिखा है क्योंकि हम सीधा बैंक अकाउंट में पैसा डालने जा रहे हैं हिंदुस्तान के सब गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी सारे के सारे गरीब परिवारों की लिस्ट बनेगी कोई भी जात हो किसान का परिवार हो मजदूर का हो छोटे वियापारी का हो जो भी है अगर वो गरीबी रेका से नीचे है करोणो परिवार की लिस्ट बनेगी हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा आपका नाम क्या है मैडम आपका नाम क्या है गुलाबी साडी वाली क्या नाम है रूपा मिश्रा जी रूपा मिश्रा जी जैसे करोणों महिलाओं के नाम लिखे जाएंगे और फिर साल के एक लाक रुपिया हर बैंक अकाउंट में जाएगा बाई और महिनों 10,000 नहीं 20,000 नहीं 50,000 नहीं 70,000 नहीं एक लाक रुपिया प्रती परिवार के बैंक अकाउंट में 8,500 रुपिया हर महिना कटा कट, कटा कट, कटा कट आप सुबह उठेंगी एक तारी को आप सुबह उठेंगी कहेंगे चलो देखते, बैंक अकाउंट में क्या है, बैंक अकाउंट में देखेंगी, जादू से हिंदुस्तान की सरकार 8500 रुपए डालेगी, अगले महीने, जून में देखेंगी, चलो एक तारी को देखतें क्या हुआ, 8500 रुपए, खटाक जून में, जुलाई में, अग अब ताली बजा रहे हो मीडिया नहीं दिखाएगी हमने मनरेगा किया मीडिया का हर पत्रकार कहता है देखो गरीबों की आदत बिगाड रहे हैं मजदूरी के लिए पैसा दे रहे हैं और कहते हैं गरीबों की आदत बिगाड रहे हैं कि अधानी को बिना मजदूरी बिना कुछ लाकों करोड रुपए देते हैं तो कहते हैं देखो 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 विकास हो रहा है गरीबों को पैसा दो तो आलतल बिगाड रहे हो और अरब पतियों को पैसा दो तो देखो विकास हो रहा है तो हमने मन मना लिया है दस रुपए उनको मिलेंगे तो दस रुपए आपको मिलेंगे लाग रुपए उनको मिलेंगे तो लाग रुपए आपको मिलेंगे करोड रुपए मिलेंगे तो करोड रुपए मिलेंगे हजार करोड मिलेंगे तो हजार करोड मिलेंगे जितना उन्होंने दस साल में उनको दिया न, हम आपको देने जा रहे हैं, तो यह हो गया, पहला कदम, महा लक्ष्मी योजना, करोणों महिलाओं को लाख पती बनाने वली योजना, अब जैसे मैंने यह बोल रहा था, तो मैं देख रहा हूँ, यहाँ पर जो युवा कड़े हैं, यह मेरी और देख रहे ह कहने भाईया आपने एक लाग रुपय मतलब महिलाओं को पकड़ा दिया आपने भाईया एक लाग रुपया महिलाओं को पकड़ा दिया नरेंद्र मोधी जी ने हमें भूका मार दिया हमसे पकोड़े तलवा दिये थाली बजवादी मोबाइल फोन की लाइड चलवादी हमारा क्या होगा और बिल्कुल सभी सवाल है आपका क्या होगा क्योंकि पैसा तो आप देते हो जी एस्टी जितनी आप देते हो उतनी अधानी देता है आप शट करीते हो जी एस्टी देते हो पेट्रोल भरते हो जी एस्टी देते हो पकोड़े घाते हो जी एस्टी देते हो पैसा आपका सीधा आपके जेब से जाता है अधानी की जेब में जाता है अमबानी की जेब में जाता है अच्छा एक बात बताओ आपने आपने नरेंद्र मोधी जी की अधानी और अम्बानी के साथ फोटो तो देखिए ना देखिए ना सूट में मोधी जी अधानी जी अम्बानी जी राम मंदिर में देखिए तो है ना मगर नरेंद्र मोजी जी के मुझे आपनेista कभी सुना अधानी शब्त कभी सुना नए ए कि यह कर शुद करेंट 추가 मीरी फोटो देखियो उनके साथ कभी मगर मेरे मुझे शब्ट निकलता आदानी अभानी पररक समझेट पर मैं आपका हूं वो उनके है तो अब युवाओं को बेरोजगार कर दिया, पकोड़े बनवा दिये, और इस मीटिंग में युवा मेरी और देख रहे हैं, कह रहें बहिया, ये एक लाक रुपे हमारी बेहनों को दे रहा है, माताओं को दे रहा है, हमारा क्या होगा, अब मैं वह आपको बताता हूँ, क्य होगा, और अब पतियों के बेटे, अपनी कंपनी में, अपने पिता के कंपनी में जाकर, अप्रेंटेशिप करते हैं, छे महीने की नौकरी करते हैं, एक साल की नौकरी करते हैं, अच्छा खासा पैसा मिलता है, ट्रेनिंग होती है, उसके बाद, उसके बाद, उनको पर्मन नौकरी मिलती है तो एक प्रकार से जब अधानी या अंबानी अपने बेटे को जॉब मार्केट में डालना चाहता है तो उसका तरीका अपरेंटिशिप होती है पहली नौकरी होती है कभी-कभी वो छे महीने की होती है एक साल की होती है यह मौका हिंदुस्तान के बेरोजगा युवाहों को नहीं मिलता आप भटकते रहते हो आगे पीछे सडकों पे तो अब इंडिया की सरकार दुनिया की पहली सरकार होगी सुनो दुनिया की पहली सरकार होगी जो हर graduate को हर डिप्लोमा holder को apprenticeship का अधिकार देने जा रही है अप्रेंटिशिप का मतलब पहली नौकरी पक्की योजना होगा क्या सारे ग्रेजुएट्स डिप्लोमा होल्डर्स को अधिकार मिलेगा आप सरकार से एक साल की गैरंटी की नौकरी मांग सकते हो आपको एक साल की ट्रेंइंग मिलेगी बहतरीन कंपनियों में प्राइबेट सेक्टर की कंपनियों में H.A.L. B.H.E.L. इंडियन ओयल पब्लिक सेक्टर की कंपनियों में सरकारी ओफिसेज में सरकारी हस्पतालों में सरकारी कॉलेजिस और यूनिवर्सिटीज में आपको एक साल की पक्की नौकरी मिलेगी ट्रेंइंग मिलेगी और एक लाक रुपिया आपका साल का बैंक अकाउंट में डाल दिया जाएगा आथ हजार पांच सो रुपे महीने के एक लाक रुपे साल के करोणों महिलाओं को मिलेंगे और वो ही काम करोणों बेरोजगार युवाओं को मिलेगा और हिंदुस्तान को दुनिया की सबसे पहरतरीन ट्रेंड वर्क फॉर्स रेडी मेड ट्रेंड वर्क फॉर्स मिलेगे अब किसान देख रहे है मेरी और कह रहे है यह क्या कर दिया आपने एक लाक रुपे बच्चों को दे दिया एक लाग रुपए हमें आरे घर में मतलब महिलाओ को दे दिया हमारा क्या होगा आपका कर्जा माफ होगा और आपको गैरंटी कानूनी MSP मिलेगी बाई और बहनों 30 लाग सरकारी वेकंसीज हैं नरेंद्र मोधी जी प्राइवर्टाइज करते जाते हैं ठेकेदारी प्रता उन्होंने लागू कर रखी है आप सब का उन्होंने जो आपका हक बनता है वो छीन रिया है ये जो 30 लाख नोक्रियां खाली पड़ी है हमने कैल्क्यूलेट किया हमने निकाला हैं आकड़ा इनको हम 6 महीने के अंदर आपके हवाले कर देंगे कि अगनिवीर की कि यहां से लोग सेना में जाते हैं कि जाते नहीं जाते हैं कि सबसे जादा भेंड से कि अब देखिए कि नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया कि दो तरीके के जवान बना दिये कि एक जवान जिसको पेंशन मिलेगी जिसको कैंटीन मिलेगी जिसको अच्छी ट्रेनिंग मिलेगी और दूसरा जवान जिसको ना कैंटीन मिलेगी ना पेंशन मिलेगी ना सठीक सैलरी मिलेगी एक को वो अगनिवीर कहते है और दूसरा नॉर्मल जो जवान होता है वो है अब आप सोचिए दो लोगों को आप युद में भेज रहे हो एक से आप कह रहे हो कि देखो भाईया अगर आपको कुछ हुआ तो हम हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान की सेना आपके परिवार की रक्षा करेंगे आपके बच्चों की रक्षा करेंगे और जो भी सुविधा आपको चाहिए आपके परिवार को हो सुविध जिस भी सुविधा की जरूरत होगी वो आपको मिलेगी और दूसरे जवान से कह रहे हैं कि भाईया देखो अगर आपको कोछ हुआ तो आपको कोई पेंशन नहीं मिलेगी कोई मदद नहीं मिलेगी आप शहीद हो गए तो हो गए बाकिस सब छोड़ो आपको शहीद का दर्जा भी नहीं मिलेगा अब सोचो सेना में क्या होने वाला है उस साइट चीन खड़ा है चीन के जवानों को पांच साल की ट्रेनिंग मिल रही है वहाँ पे सब को पेंशन मिलता है उनका कुछ हुआ तो उनकी सरकार उनकी देखबाल करेगी और यहां हमारा जवान जो यहां बिंड से जाएगा उससे कहेंगे देखो भईया तुम शहीद हो जाओगे तो तुमारे परिवार को कोई नहीं देखने वाला क्या वो ठीक से लड़ेगा तो यह नरेंद्र मोदी जी ने सेना का अपमान किया है और बाई और बैनों आप हैरान हो जाओगे कि सेना अगनी भी नहीं चाती है सेना अगनी भी नहीं चाती सेनिक अगनी भी नहीं चाते जेनरल अगनी भी नहीं चाते जवान अगनी भी नहीं चाते सिरु नरेंद्र मोदी चाता है और थोपतिया उपर कि भहिया PMO ने निन्ने लिया है दो तरीके के शहीद होंगे चार साल बाद तीन चोथाई लोगों को भगा दिया जाएगा एक चोथाई को रखा जाएगा और अगर वो जो तीन चोथाई हैं अगनी भी रहें अगर उनको गोली लग गई शहीद हो गए तो हो गए कोई शहीद का दर्जान नहीं मिल गए यह नरेंदम होती की सोच है मीडिया वाले कभी नहीं उठाएंगे यह कोविड में ठाली बजाने की बात करेंगे मगर यह जो मैं आपको कह रहा हूँ यह कभी नहीं उठाएंगे आप जानते हो कहने की जरुद भी नहीं है ठेकेदारी प्रखा प्रथा अगर आप पिछणों को देखो दलितों को देखो आदिवास्यों को देखो गरीब जनरल कास को देखो बड़ी-बड़ी कंपनियों में आप तो यह लोग नहीं दिखेंगे अदानी की मैनेजमेंट की लिस्ट निकालो मुझे एक एक गरीब जनरल कास का दिखा दो उसमें एक दलित एक आदिवासी एक पिछणा मुझे एक नाम दे दो मान जाओंगा है नहीं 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 दो-tीन परसंट लोग है एक परसंट लोगों के पास हंदुस्तान का 40% दन है वह ही लोग है एक परसंट उनके पास सब कुछ को और गरीब लोग क्या कर रहे मनरेगा कर रहे है मनरेगा का पैसा नहीं दे रहें, ठेकेदारी में मजदूरी करते हैं, जब ची करता है निकाल के फेक देते हैं, कोई सोशल सिक्यरिटी नहीं, कोई पेंचन नहीं, कोई वार्निंग नहीं, कुछ नहीं, चेहरा अच्छा नहीं लगा तो जाओ, मर जाओ, ऐसे देश थोड़ी चलेगा, तो मजदूरों के लिए, आज आपको 250 रुपए मिलता है मनरेगा में, सरकार आने के बाद 400 रुपए हो जाएगा, आश्चा और आंगनवारी में जो महिलाएं काम करते हैं, आपकी आमदनी दुगनी हो जाएगी, और ये जो ठेकेदारी प्रता है, पब्लिक सेक्टर में, सरकारी, ओफिसिस में, जहान किसी को भी एक दिन में निकालके बाहर फथेक सकते हो, इसको हम खतम करने जा रहे हैं, अगर नोकरी मिलेगी सरकार में public sector में मिलेगी तो इज़त के साथ मिलेगी pension के साथ मिलेगी रिस्पेक्ट के साथ मिलेगी तो यह हम आपके लिए करने जा रहे है देखिए main मुद्दा इसका है इसको बचाना है इसकी रक्षा करना है ये ये इंदुस्तान की आत्मा है और बीजेपी के लोग नरेंद्र मोदी इसका गला गोटने की कुशिश कर रहे हैं ये हम कभी नहीं होने देंगे आप सब आए मुझे बहुत अच्छा लगा इतनी प्यार से आपने मेरी बात सुनी दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ